फ्रेंड्स, घर पर कोई सब्जी ना हो या फिर टमाटर भी ना हो तो उसके लिए मैं आज लेकर आई हूँ बेसन से बनने वाली बहुत ही टेस्टी और चटपटी सब्जी। तो इसे बनाना बेहद ही आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसे आप चार से पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलते हैं इसे बनाने के लिए। तो उससे पहले फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए हम यहाँ पर देखिए एक फैला मुँह का बर्तन लेंगे। अब मैंने यहाँ पर देखिए जो सब्जी बनाने वाला चम्मच होता है वो तीन भर के बेसन लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा बेसन कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच सौंफ, आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा chammach lal mirch लेंगे और एक chammach dhaniya powder लेंगे और आधा चम्मच यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च लेंगे। तो हम इसमें बेसिक से ही मसाले डालेंगे और मसालों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए आप चाहें जो भी मसाले डाल सकते हैं या फिर आप जो खाना चाहते हैं वो भी मसाले इसमें डाल सकते हैं। तो सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम थोड़ा सा नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद भी अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम तेल। तो मैंने यहाँ पर देखिए खाने वाला जो चम्मच होता है वो भर के तीन चम्मच तेल डाले हैं और मैंने सरसों का तेल डाला है। आप जो भी खाते हो वो डाल सकते हैं। तो तेल से देखिए हमारे जो सब्ज़ी है थोड़ी सॉफ्ट बनेगी, यानी बहुत ही अच्छी लगेगी और अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। तो सभी बेसन को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमारा बेसन अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो ध्यान रहे कि पानी हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा ही डालना है, यानी हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसके बाद कुछ इस तरह की मसूरियाँ बना लेंगे। तो हमें यहाँ देखिए थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालकर अच्छे से इसे मैश करना है, अच्छे से मिला लेना है। तो देखिए हाथों से इस तरह हम इसकी छोटी-छोटी मंगोड़िया सी बना लेंगे और पानी हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा ही डालना है। तो इस तरह देखिए हम इसको तैयार कर लेंगे। तो इसमें थोड़े-थोड़े पानी के जो छींटे देंगे उससे इसकी जो मंगोड़ियाँ हैं, जो मसूरियाँ हैं वो अच्छे से बनेंगी और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। यदि हम इसमें एक साथ पानी डाल देंगे तो जो हमारा बेसन है वो ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो देखिए हमें कुछ इस तरह से इसे बनाकर तैयार कर लेना है। यदि आपको थोड़ी मोटी मंगोड़ियाँ लग रही हैं तो उन्हें हाथ से थोड़ा सा टुकड़ा कर लें। तो हमें इस तरह अच्छे से इसे तैयार कर लेना है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो मैंने यहाँ पर देखिए थोड़ा सा तेल लिया है, उसे अच्छे से गरम करेंगे। उसमें डालेंगे एक chammach jeera, आधा chammach rayi डालेंगे और यहाँ पर हम डालेंगे दो पिंच जितनी heeng, क्योंकि देखिए besan ki sabji में heeng डालना तो बनता ही है। अब यहाँ पर हम डालेंगे एक प्याज, उसे बारीक बारीक कट करेंगे और थोड़ा सा इसमें डालेंगे लहसुन। तो देखिए आप लहसुन खाते हो तो डालें, नहीं खाते हो तो स्किप करें। तो सभी चीज़ों को हमें अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ देखिए प्याज को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा कच्चापन निकालना है, क्योंकि अब अभी बेसन को भूनेंगे तो उसके साथ अच्छे से भुन जाएगा। अब हम सभी बेसन को इसमें डाल देंगे।
और बेसन को डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हमें अच्छे से लगातार चलाते हुए भूनना है। यानी ध्यान रहे कि जो हमारी गैस का फ्लेम है मीडियम होना चाहिए, यानी हाई फ्लेम पर हम इन्हें नहीं भूनेंगे और बेसन को इसी तरह लगातार चलाते रहेंगे और ये दो से तीन मिनट में आसानी से भुनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए स्टार्टिंग में जब हम इसे डालेंगे तो थोड़ा जो हमारा बेसन है वो चिपचिपा लगेगा, यानी एक दूसरे के चिपकेगा और थोड़ी देर बाद ही जैसे ही ये भुनना स्टार्ट हो जाएगा तो एकदम खिला खिला हो जाएगा। तो इसे हमें देखिए लगातार इसी तरह भूनना है। तो इसका देखिए हल्का सा कलर भी चेंज हो जाएगा और इसमें बहुत ही प्यारी सी सेंधी सेंधी सी खुशबू भी आने लगेगी। तो देखिए हमारा बेसन का भी कलर हल्का सा चेंज हो गया है और ये डेढ़ से दो मिनट में आसानी से भुनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए हमारा बेसन अच्छे से भुन चुका है। तो इस तरह ही हमें अच्छे से भूनना है। अब इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो हमारी जो सब्ज़ी है उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर अब हमने देखिए बेसन को अच्छे से भून लिया है। तो इस तरह भूनने के बाद अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पर इसमें देखिए दो गिलास पानी डाले हैं और पानी डालने के बाद भी हम इसे अच्छे से चलाएंगे। तो देखिए बेसन है थोड़ा पानी को ज़्यादा सोखता है, तो पानी आप अपने अकॉर्डिंग इसमें डालें। तो दो गिलास पानी डालने के बाद अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो एक चम्मच dhaniya powder डालेंगे, एक chammach lal mirch डालेंगे, आधा chammach haldi पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो देखिए हमने पहले भी इसमें मसाले डाल दिए हैं, तो मसाले हम ज़्यादा नहीं डालेंगे। तो मसाला डालने के बाद इसे अच्छे से चलाएंगे। अब इसमें हम एक सीक्रेट चीज़ डालने वाले हैं जिससे कि जो हमारी सब्ज़ी है बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मैंने यहाँ पर देखिए एक गिलास छाछ ली है। तो आपके पास छाछ ना हो तो आप इसमें दही भी डाल सकते हैं। तो देखिए छाछ से और दही से ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, यानी इसमें टमाटर डालने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो छाछ डालने के बाद इसे हम अच्छे से लगातार चलाते रहेंगे। तो यहाँ पर ध्यान रहे कि हमें इसे अभी छोड़ना नहीं है, इसे लगातार चलाते रहना है, क्योंकि अभी हमने इसमें छाछ डाली है तो हम इसे छोड़ देंगे तो हमारी छाछ है फट जाएगी। तो हमें इसे तब तक चलाना है जब तक इसमें एक उबाल ना आ जाए। तो इसी तरह हमें इसे लगातार चलाते रहना है। तो देखिए इसमें अच्छे से उबाल आ चुकी है, यानी इस स्टेज पर आकर आप इसे हाई फ्लेम कर लें। तो हाई फ्लेम पर हमें इसे पकाना है। तो जैसे इसमें उबाल आ जाए तो आप इसे चलाते हुए छोड़ देना है, यानी इसे हमें दो से तीन मिनट और पकाना है। तो इसे हम ढक कर के पका लेंगे और देखिए धीरे धीरे ये थोड़ा सा थिक होने लग जाएगा, यानी जो हमारा बेसन है वो पानी को सोखेगा। तो इस तरह हमारा जो सब्जी है वो बनकर तैयार होगा। तो अभी हम इसे एक से डेढ़ मिनट और पकाएंगे। तो देखिए आप थोड़ी थिक सब्जी खाना चाहते हैं तो इसे और चलाएं, यदि आप थोड़ी लिक्विड सब्जी खाना चाहते हैं तो इसमें और पानी डाल लें। तो यहाँ पर देखिए मेरी सब्जी अच्छे से बनकर तैयार हो चुकी है। तो देखने से ही आपको लग रहा होगा बहुत ही टेस्टी और चटपटी सब्जी बनी है।
अब इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो देखिए बहुत ही टेस्टी और चटपटी सब्जी बनकर तैयार होगी। आप इसे बहुत ही कम सामान और कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो बच्चे भी बता नहीं पाएंगे कि आपने ये बेसन से बनाई है। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मेरी हर रोज़ आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।